टेक्नोलॉजी की बदलती हुई ज़माने में सुरक्षित रहना काफ़ी मुश्किल हो गया है और हम तब तक सुरक्षित नहीं रह सकते हैं जब तक हमारे पास सही नॉलेज ना हो। और इसलिए मैंने यूट्यूब पे स्टार्ट किया है Be Secure Be Safe series, और इस सीरीज़ की सभी वीडियो आप लोग ज़रूर देखना, नीचे मैंने प्लेलिस्ट दे दिया है। और एक ज़रूरी बात, इस सीरीज़ की सभी वीडियो मैंने क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस के साथ अपलोड किया है, तो कोई भी यूट्यूबर इस सीरीज़ की किसी भी वीडियो को अपने चैनल पर अपलोड कर सकता है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं इंताज भांगी, Intaj Technical YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में सुनाने जा रहा हूं एक कहानी और इस कहानी को सुन के आपको जरूर फ़ायदा मिलेगा, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना, पूरा कहानी जरूर सुनना। दोस्तों क्या हुआ, कल रात यानी कि 20 फरवरी को मैं अपना भाई का सिम कार्ड ले लिया था क्योंकि उसका मोबाइल कुछ दिन से ख़राब हो गया था और मेरा डेढ़ जी बी का डेटा पैक से ठीक से चल नहीं रहा था, मतलब पूरा दिन के दिन ख़त्म होने से पहले ही डेढ़ जी बी ख़त्म हो जाता था। तो मैंने सोचा क्यों ना उसका सिम वैसे ही पड़ा हुआ है, मैं यूज़ कर लेता हूँ और डेढ़ जी बी मुझे मिल जाएगा। तो उसका सिम लेके मैं यूज़ कर रहा था, कल ही यूज़ करना स्टार्ट किया और मैंने एकदम रात में सोया ही नहीं था। कल रात सात चार बजे साढ़े चार बजे के बाद सोया था और आज दोपहर बारह बजे मैंने उठा, उठकर उस मेरे भाई के जो सिम है उस पर मैंने एक मैसेज देखा, वहाँ पर लिखा हुआ था कि ये सिम ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद बंद हो जाएगा, डीएक्टिवेट हो जाएगा और एक्टिवेट करने के लिए हमारे जियो कस्टमर नंबर एक दिया गया था वहाँ पर, उस पर कॉल कीजिए। तो मैंने मैसेज को पढ़ा और पढ़ने के बाद वहाँ पर जो नंबर दिया गया था तुरंत मैंने कॉल किया उसी नंबर से। और कॉल करने के बाद एक नॉर्मल यूज़र को कॉल करते हो जब आप, और वो बिजी रहता है, जो बोलता है जैसे कि बोलता है कि आप जिस व्यक्ति को कॉल किया है वो फ़िलहाल व्यस्त है, कृपया करके दोबारा ट्राई कीजिए, ऐसा कुछ देर बाद ट्राई कीजिए, ऐसे कुछ बोलता है, मुझे ठीक से बिल्कुल याद नहीं आ रहा है। तो ऐसा ही बोला तो मैंने श्योर हो गया ये नॉर्मल यूज़र का फ़ोन है, शायद कोई प्रैंक कर रहा है या फिर कुछ गड़बड़ हो सकता है। तो मैंने कट कर दिया, उस मैसेज को भी डिलीट कर दिया। और डिलीट करने के तुरंत बाद कुछ ही देर, मतलब जब जब कॉल किया उसी के ही कुछ ही देर बाद उस नंबर से कॉल बैक आया और मैंने कॉल को रिसीव किया। उन्होंने बोला कि हम जियो के कस्टमर केयर से बोल रहे हैं, तो आपको क्या सहायता चाहिए आप बताइए। तो मैंने बोला कि इस नंबर पर एक मैसेज आता है, यहाँ पर लिखा गया था कि 24 आवर्स के बाद ये सिम डीएक्टिवेट हो जाएगा, तो हमें एक्टिवेट कैसे करना है। तो उन्होंने बोला कुछ स्टेप्स हम बता रहे हैं, उसे आप फॉलो कीजिए। पहले आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइए और वहाँ पर लिखिए के वाई सी रजिस्ट्रेशंस। तो मैंने सर्च किया, वहाँ पर एक एप्लीकेशन आया, के वाई सी रजिस्ट्रेशन सर्च करने पर अलग ही एक एप्लीकेशन आया जिसका नाम था टीम व्यूअर। और उस एप्लीकेशन के बारे में मेरा पहले से ही नॉलेज था कि किस काम के लिए ये यूज़ होता है। तो और वो एप्लीकेशन जियो कंपनी का भी नहीं था, तो मैं उस वक्त और ज़्यादा श्योर हो गया कि ये तो बिल्कुल गड़बड़ी होने वाला है। तो उन्होंने बोला पहले ऐप को डाउनलोड कीजिए। तो मैंने कुछ देर बाद सोचा कि पहले वो क्या बोलते हैं देख लेते हैं, उसके बाद डाउनलोड करेंगे, क्या क्या स्टेप बोलते हैं, क्योंकि इससे तो क्या काम होता है मुझे मालूम ही है। तो उन्होंने पहले बोला डाउनलोड कीजिए, तो मैंने डाउनलोड नहीं किया तो कुछ नहीं बोल रहे थे। मैंने सोचा कि डाउनलोड कर लेते क्या होता है देखते हैं। तो डाउनलोड किया, उन्होंने कहा ओपन करो, उसके बाद जो सेटिंग आएगा वहाँ पर जाओ। तो सेटिंग में जाने के बाद बैक करो, उसके बाद एक आईडी नंबर आएगा वो हमें बताओ।
बस यहाँ पर ही गड़बड़ी होता है दोस्तों। टीम व्यूअर एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसके मदद से मान लीजिए आप किसी का भी मोबाइल पे जो भी डेटा है आप कॉपी करना चाहते हो, लेना मूव करके लेना भी चाहते हो, या फिर उसके मोबाइल पर डिलीट भी करना चाहते हो, चाहे किसी टाइप का भी डेटा हो, मैसेजेस हो, ऑडियो, वीडियो, इमेज कुछ भी हो, उसे आप कॉपी कर सकते हैं, मूव कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल हैक करने का पूरा हैक करने की कोशिश किया जा रहा था मेरे को, तो मैं समझ आ गया। तो मैंने किया नहीं, आईडी बताया नहीं। जब आईडी बोलने के लिए बोला तो मैंने उन्हें बोला सर ये ऐप किस काम के लिए यूज़ किए जाते हैं मुझे मालूम है। तो उन्होंने बोला किस काम के लिए यूज़ किया जाता है। मैंने तुरंत बता दिया कि ये ये काम किया जा सकता है हिसाब से। तो उसने माँ एक मेरे माँ से रिगार्डिंग कुछ बहुत बुरा गाली दे दिया और उसके बाद बोला ये एप्लीकेशन जियो का भी नहीं है। तो उसने और बहन उठाकर गाली दे दिया। तो तुरंत मैंने फ़ोन काट दिया था और कुछ नहीं बोला दोस्तों, क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ी होने वाला है, इसलिए मैंने जब फ़ोन को उसने फ़ोन किया तभी तुरंत रिकॉर्ड बटन ऑप्शन होता है वहाँ पर रिकॉर्ड कर दिया था, कॉल रिकॉर्ड। तो पहले कॉल रिकॉर्ड को आप सुन लीजिए।
जी मैं जियो कस्टमर केयर से बात कर रहा हूँ सर। जियो कस्टमर केयर में कॉल किए थे आप?
हाँ।
बोलेगे सर जी क्या जानकारी चाहिए, क्या सहायता कर सकता हूँ सर मैं आपका?
सर सिम ट्वेंटी फोर आवर में बंद हो जाएगा ऐसा मैसेज आया है, तो क्या करें?
हाँ तो वो जियो सिम आपको केवाईसी करके चालू करना है कि बंद रखना है सर?
बंद क्यों करना है?
क्या करना है आपको, चालू करना है कि बंद रखना है?
चालू ही रखना है।
चालू ही रखना है। यहाँ से मैं केवाईसी प्रोसीजर बता दे रहा हूँ। आपका जो प्ले स्टोर है ना, प्ले स्टोर, प्ले स्टोर को ओपन कीजिए।
हाँ। हाँ बताइए।
प्ले स्टोर ओपन करेंगे तब ना सर।
हाँ।
ओपन करने के बाद देखिए उसमें क्या ऑप्शन आया है।
क्या ऑप्शन आया है?
उसमें केवाईसी क्विक सपोर्ट आया, केवाईसी क्विक सपोर्ट
एक मिनट।
सर, वहाँ KYC quick support,
के वाई सी
quick support
हाँ।
उसको सर्च करो सर जी, उसको सर्च करो।
के वाई सी क्विक सपोर्ट नहीं आया है, टीम व्यूअर आया है।
हाँ उसको इंस्टॉल करो, सर्च कर इंस्टॉल करो, उसको डाउनलोड करो।
अच्छा डाउनलोड इसको।
टीम वीवर क्विक सपोर्ट आया होगा
हाँ हाँ
जी, उसको इंस्टॉल डाउनलोड करो। डाउनलोड हो रहा है सर जी?
हाँ डाउनलोड कर दिया है।
डाउनलोड हो रहा है?
हाँ।
कितना परसेंट हो गया?
सात।
होने दीजिए, मैं लाइन वेट करता हूँ सर।
इक्कीस, सत्ताईस, चौंतीस।
ओके, डाउनलोड हो जाएगा तो आवाज देना। Okay sir.
सबसे बढ़िया तो ये।
Sixty seven,
होने दीजिए सर।
seventy six, eighty four, ninety, ninety six, ninety nine. अभी इंस्टॉल हो रहा है। ओपन कर दिया है।
ओपन करने के बाद एग्री एंड कंटिन्यू बता रहा है।
हाँ।
हाँ, एग्री एंड कंटिन्यू करो, नेक्स्ट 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 तीन बार करो।
क्या है?
उसके बाद सेटिंग आ रहा है, सेटिंग ऑन करो सेटिंग में।
हाँ। ऑन किया है।
उसके बाद एक स्टेप बैक करो। बैक करने के बाद देखो योर आईडी आ रहा है, योर आईडी
नहीं, वापस सेटिंग पर गया, मैंने बैक कर दिया।
सेटिंग पे ऑन किया तब ना बैक करेंगे सर।
हाँ, एक जगह पे योर आईडी आ रहा है।
हाँ, योर आईडी क्या आ रहा है?
टीम व्यूअर से क्या काम होता है मुझे मालूम है, बता दूं आपको?
इट इट क्या होता है सर?
किसी का भी डेटा चुराया जा सकता है। मतलब एक बार आप एक ऐप पर साइन अप करिए
जी जी।
और दूसरे जगह से दूसरे मोबाइल पर उसको सा-, उसी एक आईडी से जो आईडी मिलेगा उसको इसके डा-, इस पर डाल देना है।
हाँ।
उस पर डेटा वेटा जो है सब कुछ चुराया जा सकता है और इससे कोई, आ, ये कुछ भी केवाईसी वाईसी नहीं होता है।
डाटा चुरा के क्या करेंगे, तुम्हारा गाना में डालेंगे क्या?
और टीम व्यूअर ऐप भी जियो का नहीं है।
तो क्या तुम्हारा बहन का बूर का है जो फर्मा नीचे वाला बॉस।
तो दोस्तों आप सोच के देखिए कितना खतरनाक तरीके से किसी के भी मोबाइल को हैक कर लेते हैं ये लोग। मतलब प्ले स्टोर जैसे एक रिलायबल, ट्रस्टेड, रेप्यूटेड प्लेटफॉर्म पे जाके एप्लीकेशंस डाउनलोड कराते हैं और उसके बाद आपके मोबाइल के डेटा को चुराने की कोशिश करते हैं। और आगे मुझे तो पता था कि टीम व्यूअर किस काम में आता था, इसलिए मैं बच गया। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप कैसे बचेंगे, इसलिए मैंने एक वीडियो सीरीज स्टार्ट किया है यूट्यूब पर, Be Secure Be Safe सीरीज, और उसके प्लेलिस्ट मैंने नीचे दे दिया है। दो एक वीडियो ऑलरेडी बना दिया है और कुछ वीडियो ऑलरेडी एडिट करना बाकी है और आगे भी बहुत सारे वीडियो आने वाला है, बहुत सारे Be Secure Be Safe सीरीज का। तो नीचे प्लेलिस्ट दे दिया है, जाके एक एक करके सभी वीडियोस देखना। और आपके मोबाइल पर कुछ भी मैसेज आए कि आपका सिम डीएक्टिवेट होने वाला है, बैंक का केवाईसी, कुछ भी इस टाइप का मैसेज आए तो उसको ठीक से जांच लेना और उसके बाद वो गूगल सर्च कर लेना, वो वाले मैसेज को पूरा कॉपी करके गूगल सर्च कर लेना, क्योंकि सबको पता नहीं होता है हर एक एप्लीकेशंस के बारे में। अगर टीम व्यूअर के बारे में मुझे ही पता नहीं होता तो मैं खुद फंस जाता। तो हमेशा अलर्ट रहिए और नॉलेज गेन करते रहिए, अपने आप को सिक्योर और सेफ रखिए। और इस वीडियो के बारे में आपका कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो नीचे कमेंट कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर ऑल नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन ऑन कीजिए, अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो भी इस टाइप के हैकिंग्स जो तरीका है इससे बच पाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।